विज्ञान भरते हैं। जन्म जन्मांतर में वे मेरे प्रभु हैं। वे प्रेमा भक्ति प्रदान करते हैं और अविद्या का नाश करते हैं। वैदिक शास्त्र उनके चरित्र का गान करते हैं। हे Srila Prabhupada, करुणा सिंधु तथा पतित आत्माओं के मित्र, आप सबके गुरु एवं सभी लोगों के जीवन हैं। हे Srila Prabhupada, मुझ पे दया कीजिए तथा मुझे अपने चरणों की छाया दीजिए। आपका यश तीनों लोकों में फैला हुआ है। कृष्ण कृपा मूर्ति अभय चरणान भक्ति वेदांत स्वामी Srila Prabhupada की जय।
हरे कृष्ण। <clears throat> तो हम भक्तिविनोद ठाकुर जी का भजन गाएंगे। शुद्ध भगत चरण रेणु। शुद्ध भगत चरण रेणु भजन अनुकूल। शुद्ध भगत चरण रेणु भजन अनुकूला। भगत सेवा परम सिद्धि प्रेमलती करमूला। माधव तिथि भक्ति जननी। माधव तिथि भक्ति जननी। जतने पालन करी। कृष्ण वसति वसति बलि परम आदर करी। गौर आमा से सब स्थाने। गौर आमा जे सब स्थाने।
करल ब्राह्मण रांगे। से सब स्थान हेरिबो आमी प्रणय भकत सांगे। शुद्ध भकता चरण रेणु भजन अनुकूला। भकत सेवा परम सिद्धि प्रेमालती करमूला। शुद्ध भकता चरण रेणु भजन अनुकूला। मृदंग वाद्य शुनिते माना अवसरा सदयाचे। गौरवेहिता Kirtan शोने। गौरविहिता Kirtan शोने। आनंद हृदय नाचे। आनंद हृदय नाचे। युगल मूरति देखिया मोरा परम आनंद हाया। प्रसाद सेवा करित हाया। सकल प्रापच जाया।
जेदिन गृहे भजन देखी गृहे ते गोलोक भाय। चरण सिधु देखिया गंगा। चरण सिधु देखिया गंगा। सुख न सीमा पाया। शुद्ध भकता चरण रेणु भजन अनुकूला। भकत सेवा परम सिद्धि प्रेमलती करमूला। शुद्ध भकता चरण रेणु भजन अनुकूला। तुलसी देखी जुड़ाय प्राणा माधव तोषणि जानी। गौर प्रिय शाक सेवने। गौर प्रिय शाक सेवने। जीवन सार्थक मानी। भक्ति विनोद कृष्ण भजने अनुकूल पाय जाहा। प्रति दिवसे परम सुखे। प्रति दिवसे परम सुखे।
स्वीकार कर ताहा। शुद्ध भकत चरण रेणु भजन अनुकूला। भकत सेवा परम सिद्धि प्रेमलते करमूला। माधव ते भकते जननी जतन पालन करे। शुद्ध भकता चरण रेणु भजन अनुकूला। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Jaya Prabhupada, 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 Srila Prabhupada. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jai Vishnupad Paramhans Prabhuji Acharya Ashtotra Shri Shri Srimad His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki ISKCON founder Acharya Jagat Guru Saviour the whole world A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki Jai Vishnupad Paramhans Prabhuji Acharya Ashtotra Shri Shri Srimad His Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Maharaj Prabhupada की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की नामाचार्य श्रीला हरिदास ठाकुर की प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की श्री श्री राधा राधिका रमन जी की, श्री श्री कृष्ण बलराम की, श्री श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा सुदर्शन जी की, श्री श्री गौर निताय की, सर शालिग्राम शिला जी की, वृंद देवी तुलसी महारानी की, ग्रंथराज Srimad Bhagwatam की, प्रभुपाद लीला अमृत की, एकादशी महोत्सव की, निताई गौर प्रेमानंदे। All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Srila Prabhupada ki jai. <clears throat> Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभयेव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम राम हरे हरे। नमो विष्णुपादाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण। एकादशी महोत्सव के दिन आप सब भक्तों का हार्दिक स्वागत है। और हमारा सौभाग्य रहता है कि एकादशी के दिन हम <clears throat> ग्रंथ भागवत के स्थान पे व्यक्ति भागवत की चर्चा करते हैं। हमारे ISKCON के फाउंडर आचार्य अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी Srila Prabhupada, Srila Prabhupada की जय। <clears throat> तो हम देखते हैं कि जो पुरुष भागवत होते हैं उनका जीवन फिलॉसफी इन एक्शन होता है, है ना। जब हम भागवतम को पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो लगता है ये तो सतयुग की, त्रेता युग की बात है, आज के इस कलयुग में कहाँ संभव है। लेकिन जब प्रभुपाद जी के चरित्र के बारे में सुनते हैं, चर्चा करते हैं, तो लगता है यस, भक्ति के ये सिद्धांत हैं। और प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से सिद्धांत ज़्यादा क्लियर होते हैं, नहीं तो सिद्धांत केवल थ्योरी बन के रह जाते हैं। तो हम देखते हैं कि प्रभुपाद जी का जीवन पूरा भागवतम पर आधारित है। प्रभुपाद जी ने भागवतम को जिया और अपने जीवन के द्वारा उन्होंने प्रचार किया। तो अभी हम आ, इस प्रभुपाद लीलामृत के द्वितीय भाग के सत्तावन प्रकरण में अध्याय है लॉस एंजलिस में मंदिर उद्घाटन। और ये घटना है कि Prabhupada ji New York, San Francisco, Montreal में मंदिर खोल बैठे हैं और उनका स्वास्थ्य खराब हो जाता है। प्रभुपाद भारत में आते हैं अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए और फिर भारत से वापस अमेरिका में आते हैं। तो ये बात है लॉस एंजलिस 6 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ, 1968 6 जनवरी। तो <clears throat> लॉस एंजलिस के मध्यम वर्ग के अश्वेतों के पड़ोस में 5364 वेस्ट पीको बुलेवार्ड पर एक इमारत थी जो एक छोटे स्टोर फ्रंट के रूप में थी। तो देखिए परम पूजनीय सत्स्वरूप गोस्वामी महाराज ऐसे लिख रहे हैं जैसे पूरा हम वहाँ पे पहुँच गए हों, इतनी डिटेल्स में वर्णन दे रहे हैं ना, कि छोटा सा स्टोर फ्रंट था। अनिरुद्ध ने अपनी चाबी से पिछला दरवाज़ा खोला और प्रभुपाद ने उसमें प्रवेश किया। उनके पीछे पीछे कुछ शिष्य थे। कमरा मजबूत था। वेदिका के ऊपर भगवान कृष्ण का ब्रजवासी प्रिंट रखा था। वेदिका मतलब ऑल्टर। वेदिका मात्र पुराने मद्रासी कपड़े से ढके हुए संगतरे के दो डब्बों से बनाई गई थी।
एक किनारे पर तंबूरा और मृदंग रखे थे और सामने की खिड़की पर पर्दा लटक रहा था। एक उठा हुआ साधारण मंच प्रभुपाद का आसन था और कमरे में बड़ी एकमात्र कमरे में वही एकमात्र फर्नीचर था। ठीक है, बड़ा छोटा सा स्टोर फ्रंट था, उसमें एक खिड़की थी, पर्दा लगा हुआ था, एक आल्टर था। आल्टर के ऊपर एक ब्रजवासी प्रिंट था और साथ में थोड़ा सा एक स्टेज बना हुआ था प्रभुपाद जी के बैठने के लिए। यही एकमात्र फर्नीचर था, छोटा सा कमरा। प्रभुपाद केसरिया रंग का लबादा पहने थे और बेंत की छड़ी के सहारे चल रहे थे। उन्होंने कमरे को पार किया, अगला दरवाजा खोला और बाहर निकल गए। स्ट्रीट के ऊपर से नीचे देखा तो छोटे छोटे पुराने मकान दिखे। यह रास्ते से अलग शांत पड़ोस था। यह सैन फ्रांसिस्को के हैट एशबरी तथा मैनहट्टन के लोअर ईस्ट साइड में उनके शिष्यों द्वारा ढूंढे गए स्थानों से सर्वथा भिन्न था। सैन फ्रांसिस्को या lower east side Bowery street में जो स्टोर फंड ढूंढे थे वो बड़े भीड़ वाले इलाके में थे। सब हिपियों का जो अड्डा था वो वहाँ पे थे। <laughs> ये बिल्कुल एक शांत क्षेत्र में था लॉस एंजलिस में। किंतु लॉस एंजलिस में प्रारंभ करने के लिए यह एक ठीक स्थान था। प्रभुपाद फिर से भीतर आ गए और उन्होंने दरवाजा बंद कर लिया। वहां पर लॉस एंजलिस मंदिर के सदस्य अनिरुद्ध, दयानंद, उनकी पत्नी नंदरानी तथा उस उनकी तीन सप्ताह की बेटी चंद्रमुखी थी। कई अन्य भक्त भी थे जो कुछ दिन पूर्व सैन फ्रांसिस्को से कार द्वारा यहाँ पहुंच सके थे और प्रभुपाद के इर्द गिर्द खड़े थे तथा प्रतीक्षा में थे कि प्रभुपाद जो कुछ कहें वे सुने। ऐसा ही होता है जब कोई नया सेंटर खोलते हैं तो पुराने सेंटर के भक्त आके मदद करते हैं ना। तो नए सेंटर के लॉस एंजलिस के कौन कौन से भक्त थे? हम्म, दयानंद, अनिरुद्ध और उनकी पत्नी, दयानंद की पत्नी नंदरानी और उनके कितनी महीने की बेटी थी? तीन महीने की। आप देखिए किन से आंदोलन शुरू हुआ। <laughs> ठीक है ना। नंदरानी है, दयानंद है, अनिरुद्ध हैं, तीन महीने की बेटी है और कुछ सैन फ्रांसिस्को के पुराने भक्त हैं। पुराने में कितने? मैक्सिमम छः महीने एक साल पुराने भक्त ना। प्रभुपाद ने सतर्क होकर चारों ओर देखा और कहा, ठीक, अब कीर्तन होना चाहिए। और वो मृदंग लेकर एक छोटे से मंच पर बैठ गए, जबकि उनके शिष्य उनके सामने फर्श पर बैठे। अभी उन्होंने बजाना शुरू ही किया था कि जानकी एक तंबूरा लेकर उनके पास तेजी से आई। उसने कहा, स्वामी जी, आप ढोल नहीं बजा सकते, आप उसमें पारंगत नहीं हैं, आप इसे बजाइए। उसकी डांट मातृव्रत थी। प्रभुपाद बहत्तर वर्ष के थे और छः मास पूर्व ही उन्हें हृदय आघात हुआ था। वे अस्पताल में भर्ती हुए थे। वे हाल ही में भारत से लौटे थे, जहां वे स्वास्थ्य लाभ करने गए थे। स्वभावतः उनके शिष्य उनके स्वास्थ्य को लेकर चिंतित थे। जानकी से वाद्य यंत्र बदलते हुए उन्होंने हंसकर कहा, तब तो मैं तंबूरा बजाऊंगा। <laughs> जब प्रभुपाद जी मृदंग बजाने लगे तो जानकी जो कि मुकुंद की भार्या थी, वो सैन फ्रांसिस्को में थे, वहाँ से लॉस एंजलिस में आए थे। तो देखिए कितना प्रेम था कि उन्होंने देखा प्रभुपाद जी को हार्ट अटैक हुआ था, फिर प्रभुपाद भारत गए थे और प्रभुपाद मृदंग बजा रहे थे। मृदंग में ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं, तो जानकी ने तुरंत आके मना कर दिया, आप मृदंग नहीं बजाएंगे, है ना। जैसे माँ की तरह डांटा, अपने गुरु को डांटा, आप मृदंग नहीं बजा सकते, आप ये तंबूरा बजा लीजिए, लाइट है तंबूरा, है ना, उसमें कोई जोर नहीं लगेगा। तो ऐसा होता है कि जब भक्त, आ, गुरु और शिष्य के संबंध बहुत इंटीमेट हो जाते हैं तो फिर औपचारिकता नहीं रखी जाती है, है ना। लेकिन इसकी नकल नहीं माननी चाहिए कि हम कोई औपचारिकता नहीं रखेंगे, मतलब हम इंटीमेट हो गए। <laughs> तो बहुत इंटीमेट रिलेशन था और वो सब चिंतित थे प्रभुपाद के स्वास्थ्य के लिए, इसलिए उनको किया। जैसे अभी परम पूजनीय गोपाल कृष्ण स्वामी महाराज जी कोई बारी कोविड में उनके जो डॉक्टर शिष्य थे बिल्कुल बंद कर दिए, बाहर नहीं निकलेंगे महाराज आप, है ना। तो महाराज से हम मिलने जाते थे तो हमको कहते महाराज this is our great fortune, हमारा परम सौभाग्य है हमारे बीच में हमें संग मिल रहा है। बोले this is great fortune, this is big torture for me. <laughs> आपका परम सौभाग्य है, मेरे लिए बहुत बड़ी पीड़ा है, मुझे बाहर नहीं निकलने दे रहे। तो कई बार शिष्य ऐसा अथॉरिटेटिव रोल प्ले करते हैं अपने गुरु के स्वास्थ्य लाभ के लिए, और गुरु भी प्रेमवश उसको स्वीकार कर लेते हैं। लेकिन आगे जाके देखें कई बार गुरु स्वीकार नहीं भी करते, गुरु स्वतंत्र हैं, ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हम उनको कंट्रोल कर सकते हैं। प्रभुपाद की अंत्य लीला में जब प्रभुपाद ने 14 नवंबर का तिरोभाव हुआ तो 10 नवंबर को प्रभुपाद ने बोला मैं गोवर्धन की परिक्रमा करना चाहता हूँ, है ना। और लोकनाथ स्वामी महाराज जी जो कि संग, आ, उनके <clears throat> पदयात्रा के लीडर थे, तो उनसे पूछा कैसा चल रहा है, वो अपनी बैल गाड़ी थी, तो प्रभुपाद ने बोला कि मैं बैल गाड़ी में पूरा परिक्रमा करूंगा। तो लोकनाथ स्वामी महाराज बहुत एक्साइटेड हो गए, पूरी तैयारी करने लगे, बैलगाड़ी में प्रभुपाद जाएंगे, गोवर्धन परिक्रमा करेंगे। और उधर एक दूसरा कैंप था his holiness Tamal Krishna Goswami Maharaj ji का, बोले बिल्कुल नहीं कर सकते, बहुत खतरनाक है प्रभुपाद के लिए इतने वो करना। उधर लोकनाथ स्वामी महाराज के सारे और साथ थे, नहीं करना चाहिए, गुरु की आज्ञा है, गुरु की आज्ञा पालन करना चाहिए। बोले गुरु की आज्ञा पालन करेंगे, गुरु को आप आघात पहुंचाएंगे। तो दो ग्रुप्स बन गए, बड़ा हीटेड डिस्कशन होने लगा। <laughs> जय श्री श्री राधा राधिका रमन जी की जय, कृष्ण बलराम की जय। तो क्या किया जाए, दोनों ही बातें ठीक हैं, दोनों ही पहलू ठीक हैं, है ना। फिर तमाल कृष्ण महाराज गए प्रभुपाद के पास, बड़ा रिक्वेस्ट किया, प्रभुपाद प्लीज़ मत जाइए, है ना। फिर प्रभुपाद बोला ठीक है, इतना टेंशन हो रहा है, नहीं जाऊंगा, है ना। तो ये शिष्य और गुरु के संबंध होते हैं। अभी जानकी ज़्यादा पुरानी शिष्या नहीं है, एक साल पुरानी शिष्या है, लेकिन इतना प्रेम है प्रभुपाद जी से। उन्होंने बोला अब अभी आपका हार्ट अटैक हुआ और आप ऐसे मृदंग बजा रहे हैं, नहीं नहीं, आप ये तंबूरा बजाइए। जैसे Srila Prabhupada ने धातु की तारों को धीरे से खींचा, उनके शिष्यों ने ताली द्वारा 1 2 3 की लय दी।
Prabhupada ने हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे कीर्तन किया। अपनी पारंपरिक बंगला धुन में धुन से वे गाने लगे और अपने शिष्यों का साथ देने लगे। जब प्रभुपाद के शिष्य उनके समक्ष निष्ठापूर्वक कीर्तन करते हुए बैठे थे, कुछ उनकी ओर देख रहे थे, कुछ आंखें मूंद कर गा रहे थे, तो वे हर शिष्य को देख रहे थे। अनिरुद्ध भी वहीं था। वह घबराया हुआ था तथा डरपोक था। वह आसानी से शर्मा जाता और जब वह हंसता तो उसकी उसकी चश्मा लगी आंखें भैंगी दिखती थी। <laughs> तो अनिरुद्ध जी का ये वर्णन है। वहीं लंबा दुबला दयानंद था। वह आरसीए का कंप्यूटर टेक्नीशियन था तथा वह तथा उसकी पत्नी जिन्होंने मंदिर चालू किया था उसमें प्रति मास 200 डॉलर देते थे। तो ये वर्णन है जो फाउंडर आचार्य थे लॉस एंजलिस टेम्पल के। <laughs> अनिरुद्ध जो बहुत लिखा है कि डरपोक थे और हंसते थे तो भैंगे से दिखते थे और दयानंद पतले दुबले से टेक्नीशियन थे, लेकिन 200 डॉलर मंदिर को देते थे। जब दयानंद तथा नंदरानी लॉस एंजलिस चले गए थे और उन्होंने यह छोटा सा स्टोर फ्रंट तलाश लिया था, तब Srila Prabhupada भारत में थे। उन्होंने तुरंत ही Srila Prabhupada को इस नवीन मंदिर के बारे में लिख भेजा था। उन्होंने यह भी लिखा था कि लॉस एंजलिस की जलवायु गर्म तथा धूप से युक्त है, जो उनके स्वास्थ्य के लिए अच्छी रहेगी। Srila Prabhupada ने उनके साथ रहने की उत्सुकता अभिव्यक्त की थी। प्रभुपाद का जवाब है इसमें, प्रभुपाद का कोट अनकोट है। मैं प्रसन्न हूं कि भगवान कृष्ण की कृपा से हमारी इच्छा पूरी हुई। तुम्हारा विशेष कर्तव्य है कि भगवान के दिव्य नाम का कीर्तन तथा श्रवण करो। Srimad Bhagwatam तथा श्रीमद् Bhagavad Gita, गीता उपनिषद के अंग्रेजी संस्करण के कुछ अनुच्छेद पढ़ो और जैसा तुमने मुझसे सुना है उसकी व्याख्या करने का प्रयास करो। कोई अन्य भक्त भी जिसमें कृष्ण के प्रति नैष्ठिक प्रेम उत्पन्न हो चुका हो, कृष्ण विषयक सत्य की व्याख्या कर सकता है, क्योंकि कृष्ण ऐसे निष्ठावान भक्त के हृदय में आसीन होकर सहायता करते हैं। तो ये प्रभुपाद जी का तरीका था। नए नए भक्तों को प्रभुपाद एम्पावर करते थे कि आपने जो मुझसे सुना है उसको बोलो। आमार आज्ञा गुरु होई तारे देश। Srila Prabhupada जी कहते हैं गुरु बनना बड़ा आसान है, जो सुनना है उसको रिपीट कर दो, एक पोस्टमैन की तरह काम करना है। लेकिन अगर उसमें अपना कुछ मिश्रण किया तो गड़बड़ है, है ना। पोस्टमैन कोई एनवलप खोल के उसमें से कुछ उल्टा पुल्टा काम नहीं करता, एज it is deliver कर देता है। तो अगर कोई शिष्य केवल ये कर ले, चाहे नया है या पुराना है, जो सुना है उसको एज it is they दे। प्रभुपाद जी ने बोला बस फिर भगवान भी आपके हृदय में आसीन है, वो आपकी सहायता करते हैं।
दयानंद तथा नंदरानी ने Srila Prabhupada को लिख रहा था कि लॉस एंजलिस के लोग सैन फ्रांसिस्को तथा न्यूयॉर्क की भांति ग्रहणशील नहीं हैं, किंतु Srila Prabhupada ने उन्हें आश्वस्त किया था कि यदि वे भक्तिपूर्वक कीर्तन करते हैं तो सफलता प्राप्त होगी, कृष्ण उनकी सहायता करेंगे। सैन फ्रांसिस्को न्यूयॉर्क में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला था, हिप्पीज थे तो बहुत जल्दी रिस्पॉन्स मिल गया। लॉस एंजलिस में लोग इतने रिसेप्टिव नहीं दिख रहे थे, लेकिन प्रभुपाद जी ने बोला आप कीर्तन करते रहिए, आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। वृंदावन में राधा दामोदर मंदिर में Srila Prabhupada ने अपने कमरे में सोचा था कि संसार भर में कृष्ण भावनामृत केंद्र खोलने के लिए वे दयानंद तथा नंद रानी जैसी युवाओं तथा युवतियों को भेजेंगे। वृद्ध अवस्था तथा खराब स्वास्थ्य के होते हुए भी उनके जीवन की यही अभिलाषा एकमात्र प्रमुख अभिलाषा थी। जब उन्होंने भारत छोड़ा था तो वे विश्व भर में कृष्ण भावनामृत आंदोलन को स्थापित करना चाहते थे। विगत दो वर्षों में अमेरिका में मिली सफलता से उनमें आशा जगी थी। मुकुंद ने सैन फ्रांसिस्को में एक मंदिर चालू किया था, कीर्तनानंद ने मॉन्ट्रियल में, सतस्वरूप ने बॉस्टन में, सुबल ने सेंटा फे में तथा ब्रह्म ब्रह्मानंद ने न्यूयॉर्क में अड्डा जमाया था। ये मंदिर केवल स्टोर फ्रंट थे और इनको चलाने वाले अनुभवी व्यक्ति नहीं थे, किंतु पाश्चात्य युवा रुचि ले रहे थे, अतः प्रचुर संभावना थी। तो बहुत ही जिसे कहते हैं विशेष इस पैराग्राफ में बताया गया है। कई बारी हम लोग सोचते हैं कि जो हमारी जनरेशन है वो प्रभुपाद से नहीं मिल पाई, है ना, हम प्रभुपाद को जान नहीं पाए, लेकिन हमारा सौभाग्य है कि जितना हम प्रभुपाद जी के बारे में पढ़ते हैं, प्रभुपाद की लिखी पुस्तकों को पढ़ते हैं, प्रभुपाद के लेक्चर सुनते हैं, तो हम भी प्रभुपाद के साथ रह सकते हैं, है ना। अब देखिए यहाँ पे प्रभुपाद जी का कितना सुंदर मूड और मिशन प्रकट होता है। प्रभुपाद जी जब राधा दामोदर मंदिर में ही थे, भारत में ही थे, तभी से प्रभुपाद ने ISKCON का पूरा ब्लूप्रिंट बना लिया था, कैसे मैं चैतन्य महाप्रभु के मनोभीष्ट को पूरा करूंगा। पृथ्वी याचे नगरादि ग्राम सर्वत्र प्रचार हाईबे मोर नाम। और देखिए प्रभुपाद का क्या विजन था। प्रभुपाद को मालूम था मैं विदेश में जाऊंगा, विदेश में मुझे कोई पंडित संत लोग नहीं मिलेंगे, <laughs> हिप्पी लोग ही मिलेंगे, ऐसे दयानंद, नंदरानी, अनिरुद्ध जैसे लोग ही मिलेंगे, और इन लोगों से मैंने मूवमेंट शुरू करना है।
Prabhupada पहले से ही प्लान करके चल रहे थे। प्रभुपाद से पहले भी प्रभुपाद के गुरु भाई विदेश गए थे, लंदन गए थे, जर्मनी गए थे, लेकिन वहां से हताश होकर वापस हो गए थे कि पाश्चात्य देशों में भक्ति का प्रचार नहीं हो सकता, यहाँ लोग चार नियम खुलेआम तोड़ते हैं, तो कैसे भक्ति का प्रचार होगा। वापिस आ गए थे। प्रभुपाद ने सोचा था कि जैसे लोग हैं ऐसी अवस्था में इनको कैसे, इन्हीं को उपयोग करके मैं भक्त का प्रचार का आंदोलन आगे बढ़ाऊंगा। क्या सोच थी प्रभुपाद जी की, है? और प्रभुपाद जी बहुत बड़ा विजन लेकर चलते थे। बहुत, यहाँ लिखा है कि वृद्ध अवस्था तथा खराब स्वास्थ्य के होते हुए भी उनके जीवन की यही अभिलाषा एकमात्र प्रमुख अभिलाषा थी। कौन सी अभिलाषा उनकी प्रमुख थी? गुरु की आज्ञा का पालन करना, चैतन्य महाप्रभु के मनोभीष्ट को पूरा करना। हालांकि खुद बूढ़े हैं और बीमारियां हैं, लेकिन एक ही प्रमुख अभिलाषा है। कोई व्यक्ति वृद्ध हो और बीमार हो, उसकी कौन सी अभिलाषा होती होगी? हैं? मेरे बच्चे मेरी सेवा कर लें। <laughs> और कौन सी अभिलाषाएं होती हैं? हम्म? मेरा धन ना कहीं चला जाए, मैं ठीक हो जाऊं, है ना, या फ्रस्ट्रेट हो गए कब मैं शरीर छोड़ूंगा, है ना। कितनी प्रकार की अभिलाषाएं हो सकती हैं। लेकिन प्रभुपाद जी की प्रमुख अभिलाषा क्या थी? कैसे चैतन्य महाप्रभु का आंदोलन आगे बढ़े। कितनी विशेष बात है। और यहाँ प्रभुपाद हमें सिखा रहे हैं कि हमारे पास विकल्प है कि हम अपने जीवन में प्रमुख अभिलाषाएं भौतिक अभिलाषाएं बनाते हैं कि आध्यात्मिक अभिलाषाएं बनाते हैं। बिना अभिलाषा के, बिना मनोरथ के कोई जीव रह नहीं सकता। और अभी हम में से कुछ भक्त बहुत युवा हैं, तो उनके पास बहुत अच्छा समय है। कैसे हम अपने मन को प्रशिक्षित कर लें कि मन में केवल आध्यात्मिक अभिलाषा ही प्रमुख रहें। जो लोग इतने युवा नहीं रह गए, लेकिन जितना भी समय बचा है हमारे पास शरीर में, स्पिरिचुअल एम्बिशंस हमें कल्टीवेट करने चाहिए। क्योंकि हम देखते हैं वृद्ध अवस्था, बुढ़ापा बहुत दुखदाई है। नहीं, प्रभुपाद जी ऐसी अवस्था में भी प्रचार के बारे में सोच रहे हैं, अपने बारे में नहीं सोच रहे। और प्रभुपाद का विजन बहुत बड़ा होता था। 1958 में जब प्रभुपाद भारत में ही थे, इतना संघर्ष कर रहे थे, प्रभुपाद ने सोचा था कि मैं अपने गुरु की इच्छा कि पूरे विश्व में मैंने प्रचार करना है, पूरे विश्व में मैं इंग्लिश में बैक टू गॉडहेड मैगजीन्स भेजूंगा।
कहाँ कहाँ भेजूंगा प्रभुपाद ने, यह प्रभुपाद लीलामृत में वर्णन आता है, बोले थे मोर देन फिफ्टी कंट्रीज में भेजूंगा। कुछ भी अभी शुरुआत ही नहीं हुआ, कितना बड़ा सोच रहे हैं। और बोल रहे हैं कि अमेरिका में दस हजार, अर्जेंटीना में पाँच सौ, बेल्जियम में पाँच सौ, ब्राजील में भी पाँच सौ, बर्मा में एक हज़ार, कनाडा में पाँच हज़ार, चिले में पाँच पाँच सौ, चाइना में टेन थाउजेंड। <laughs> नाइनटीन फिफ्टी एट में पचास हजार भगवत दर्शन मैगजीन बांटने का सोचा हुआ था, और टेन थाउजेंड टू रशिया और टेन थाउजेंड इंग्लैंड। जबकि उस समय रशिया कितना communist country, China communist country, Prabhupada ने दस दस हजार मार्क करके रखे हुए हैं उनके लिए। और बोला था कैसे करूंगा ये सब, <clears throat> डोनर से पैसा लूंगा, तो डोनर्स को एनकरेज करने के लिए डोनर्स का नाम ऊपर प्रिंट कर दूंगा। ना डोनर मिले, ना डोनेशन मिली, ना भगवत दर्शन बाहर गई। लेकिन प्रभुपाद की अभिलाषा कितनी बड़ी अभिलाषा थी, आप सोचिए, है ना। तो बड़ा सोचने के लिए घबराना नहीं चाहिए आध्यात्मिक रूप में, है ना। <laughs> नहीं तो हम बड़ा सोचते हैं, है ना। सीरियल आया था ना मुंगेरी लाल के हसीन सपने, भौतिक जगत के लिए बहुत बड़ा सोचेंगे, मैं ये बन गया, मैं वो हो गया, फिर ये हो गया, ये हो गया। ऐसे सपने देखने की जगह ऐसे सपने देखने चाहिए। और प्रभुपाद ने केवल सपने नहीं देखे, इस पे एक्शन लिया। सफलता नहीं मिली, अपनी हिम्मत नहीं छोड़ी, लगे रहे, लगे रहे। आप सोचिए, और जब ऐसे कोई व्यक्ति पूरा जीवन इस अभिलाषा के साथ जी रहा है, तो अंतिम अवस्था में भी यही अभिलाषा रहेगी, है ना। और फिर निश्चित रूप से कोई बदजीव इस अभिलाषा के साथ जीवन जीता है और इस अभिलाषा के साथ शरीर छोड़ता है, तो निश्चित रूप से कहां जाएगा? भगवत धाम जाएगा। तो यही एक तरीका है भगवत धाम जाने का, यही एक तरीका है। अंतकाल में कैसे कृष्ण का स्मरण होगा? जब पूरा जीवन हमने उस कार्य को किया हो। Srimad Bhagwatam के पहले स्कंद में वर्णन आता है कि सारे ऋषिगण पूछते हैं सूत गोस्वामी जी से, परीक्षित महाराज जी का जन्म बड़ा विचित्र है, परीक्षित महाराज की क्रियाएं बड़ी विचित्र हैं, परीक्षित महाराज ने जिस ढंग से शरीर छोड़ा बड़ा विचित्र है, इसके बारे में बताइए। सब कुछ बड़ा विचित्र था परीक्षित महाराज का। जन्म में थे, अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया, भगवान ने गर्भ में जाके उतरा के उनकी रक्षा की। कार्य बड़े विचित्र थे, चक्रवर्ती सम्राट थे, कली को रोक लिया था उन्होंने, कली को रोक दिया, कहीं नहीं जा सकते, कली बेचारा एकदम चुपचाप बंद के रह गया। और शरीर कितने विचित्र तरीके से छोड़ा, एक छोटे से पांच वर्ष के ब्राह्मण के बालक ने उनको श्राप दे दिया और सब कुछ छोड़ के गंगा के तट पे बैठ गए, अनशन, बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए, सात दिन के लिए। कमाल है। तो कैसे हुआ ये सब? तो जैसे ही उनको समाचार मिला कि तक्षक रूपी सांप सात दिन के अंदर मुझे डस लेगा, मैं अपना शरीर छोड़ दूंगा, घबराए नहीं, बिल्कुल भी नहीं घबराए।
हम हम कोई डॉक्टर के पास टेस्ट करने जाएंगे और एक बहुत बड़ी बीमारी निकल जाए, कितना घबरा जाएंगे। और ये मालूम चले खाली सात दिन बचे हैं, लास्ट स्टेज का कैंसर है, कैसा लगेगा आप सोचिए, क्या हम कितना घबरा जाएगा। उन्होंने सोचा भगवान की इच्छा है, फटाफट सब वाइंड अप किया, अपने बेटे जन्मजय को पूरा राज्य संभाल सौंपा और एकदम गंगा के तट पे आ गए। देखिए कितनी विचित्र बात है, प्यासे होकर उन्होंने शमीक ऋषि के गले में सांप डाला था मरा हुआ, उसके बाद आके पानी भी नहीं पिया सात दिन तक। <laughs> यानी कि जिस दिन के लिए, जिससे मैंने प्यासा होकर मैंने ये छोटा सा अपराध किया, उसके लिए मुझे इतनी बड़ी सजा मिली। पानी नहीं पिया, खाया पिया नहीं, कुछ नहीं। बोले भगवान की इच्छा है, भगवान की तरफ से सिग्नल है, वाइंड अप करो। तो ऐसा कोई वाइंड अप क्यों कर सकता है? करना आसान नहीं है। तो बहुत सुंदर श्लोक बताते हैं Srimad Bhagwatam में वन एटीन फोर, उसमें बताते हैं कि ऐसा क्यों हो पाया, कि ऐसा वो क्यों कर पाए। बोले ना उत्तम श्लोक वार्ता नाम जुष्टाम तत्कथामृतम स्यात् संभ्रमो अंत कालेपि स्मरताम तत्पदाम्बुजम। ऐसा इसलिए हो पाया ना उत्तम श्लोक वार्ता नाम, जिनका पूरा जीवन कृष्ण पर निर्भर है, वो क्या करते हैं, जुष्टाम तत्कथामृतम, हमेशा उनकी कथा के अमृत का पान करते रहते हैं। स्यात् संभ्रमो अंत कालेपि, तो अंत समय में उनको कोई मिसकंसेप्शंस नहीं रहते, कोई कंफ्यूजन नहीं रहता। स्मारा तत्पदाम्बुजम, अंत समय में भी वो भगवान के चरण कमलों का स्मरण कर पाते हैं, क्योंकि पूरा जीवन उन्होंने इसको कल्टीवेट किया है, पूरा जीवन। और इसके तात्पर्य में Srila Prabhupada जी लिखते हैं बाय साइंटिफिक एडॉप्टेशन, बड़ा सुंदर शब्द प्रभुपाद लिखते हैं, साइंटिफिक एडॉप्टेशन, बड़े वैज्ञानिक तरीके से एडॉप्ट किया उन्होंने अपने आप को कि पूरा जीवन श्रवण कीर्तन में लगा हुआ है, तो ऐसी कोई विपदा भी आई तो घबराए नहीं, करना वही है जो पहले किया था, आदत पड़ गई वही किया है। तो साधारणतः एक बद्धजीव उसको आदत होती है आहार निद्रा भय मैथुन के बारे में सोचने की, अपने अपने परिवार के बारे में सोचने की। अंतकाल में भी आएगा तो यही सोचेगा, और अंतकाल में व्यक्ति बिल्कुल भ्रमित हो जाता है, परेशान हो जाता है, वो कुछ कहना चाहता है कह नहीं पाता, बहुत पीड़ा होती है। लेकिन जिसने पूरा जीवन इसका अभ्यास किया है वो अंतिम समय में बिल्कुल भी भ्रमित नहीं होता। तो वृद्ध अवस्था में वो बिल्कुल भ्रमित नहीं होता। इसलिए मनुष्य जीवन मिला है आध्यात्मिक मनोरथों को आगे बढ़ाने के लिए, आध्यात्मिक इच्छाओं को प्रबल करने के लिए। एकमात्र यही इच्छा प्रबल इच्छा होनी चाहिए। फिर संसार की परिस्थितियां जैसे मर्जी हों, एक प्रबल इच्छा हमें भगवत धाम ले जाएगी। इस संसार के द्वंद्व तो रहेंगे ही रहेंगे। साक्षात उदाहरण देखते हैं हमारे बीच में परम पूज्य जयपताका स्वामी महाराज हैं, परम पूज्य गोपाल कृष्ण स्वामी महाराज हैं। उनका दिखने में तथाकथित वृद्ध अवस्था है, पता नहीं कितनी कितनी उनको शरीर में रोग हैं, लेकिन उत्साह वैसे ही।
वही प्रीचिंग स्पिरिट, वही एम्बिशंस, वही आंखों में चमक, एक नया मंदिर बन रहा है, एक नए भक्त जुड़ रहे हैं, है ना। जब तक स्वामी महाराज कहते हैं मेरे शरीर में इतनी बीमारियां, इतनी बीमारियां हैं, लेकिन सबसे बड़ी बीमारी क्या है, जब मैं किसी नए व्यक्ति को देखता हूं तो मैं प्रचार किए बिना रुक नहीं सकता। <laughs> कमाल है, क्या बीमारी है। <laughs> और ऐसी हालत में भी रोज एक क्लास देते हैं, रोज। अभी भी यूट्यूब में रेडियो उनका एक क्लास है चैतन्य भागवत के ऊपर। क्या एडिक्शन आप देखिए और क्या उनकी अभिलाषाएं हैं। तो क्या केवल सन्यासी गण ही ऐसा कर सकते हैं? नहीं, चाहे कोई किसी भी आश्रम में है, हमारे जीवन का उद्देश्य है इस आध्यात्मिक इच्छा को प्रबल बनाना, इस मनोरथ को कल्टीवेट करना। Srimad Bhagwatam दशम स्कंद में हम देखते हैं अक्रूर और कंस को। जब कंस ने राज संभाला तो जितने भी यदुवंशी थे सब पे बहुत अत्याचार किया। कुछ लोग तो दूर भाग गए, कुछ लोगों को जेल में डाल दिया, और एक तीसरा वर्ग था जिन्होंने कंस की सेवा स्वीकार कर ली। अक्रूर जी थर्ड कैटेगरी में थे। दिखने में ये था कि देखो जी बगावत कर ली, सारे यदुवंशी एक तरफ, ये उनके दुश्मन की, शत्रु की सेवा कर रहे हैं कंस की। लेकिन अक्रूर जी ने यह विकल्प क्यों लिया था? अक्रूर जी प्रतीक्षा कर रहे थे, एक मौका जरूर आएगा, मथुरा में हूँ, व्रज में ही कृष्ण है, कहीं ना कहीं तो दर्शन हो जाएंगे, है ना। मौके की तलाश में थे। और कंस के यहाँ नौकरी करते हुए भी नियमित रूप से श्रवण कीर्तन करते रहते थे। अपने अंदर की जो अग्नि थी उसको प्रज्वलित करके रखते थे। उनका यही मनोरथ था कि एक दिन मैंने कृष्ण बलराम के दर्शन करने हैं, उनके चरणों को, अपने सर को उनके चरणों में लगाना है। इसी अभिलाषा में थे, इसी अभिलाषा में सारे कष्ट सह रहे थे कंस के, लेकिन फिर उनको मौका प्राप्त हुआ। तो जो हमारे आध्यात्मिक मनोरथ होते हैं वो निश्चित रूप से पूरे होते हैं। कंस के भी मनोरथ थे, बड़े भौतिक मनोरथ थे, सबको खत्म कर दूंगा, मैं राजा बन जाऊंगा, <laughs> ये सारे मेरे लिए जीवन में कांटे के समान हैं, सब कांटों को उखाड़ के फेंक दूंगा। लेकिन उसका कोई मनोरथ पूरा नहीं हुआ। तो विकल्प हमारे पास है, चॉइस हमारे पास है, आध्यात्मिक मनोरथ पूरे करने हैं कि भौतिक, केवल माइंड को ट्रेन करने की बात है। और ये प्रैक्टिकल है, जो हम अपने जीवन में अपने मन, वाणी और शरीर को जिसमें लगाएंगे वो उसी मनोरथ को हम आगे प्रबल करते जाएंगे। ये सारी साधना भक्ति का मुख्य उद्देश्य ये क्या है कि अपनी आध्यात्मिक इच्छा को प्रबल कर ले। प्रभुपाद का कितना बड़ा बड़ा आप देखिए विजन होता था, और प्रभुपाद उसमें बिल्कुल भी चूकते नहीं थे।
और तभी ऐसे कष्ट में परिस्थिति में ही प्रभुपाद घबराए नहीं। अंतिम समय में भी जब प्रभुपाद को बुक स्कोर सुनाते थे, प्रभुपाद कहते थे मैं दोबारा से यंग हो गया हूँ, है ना, मुझे Sankirtan स्कोर सुनाया करिए। क्या उनका वो था। इसी में अभी देखते हैं परम पूजनीय कदम कानन स्वामी महाराज ने जब उनका तिरोभाव हुआ तो क्या स्पिरिट थी उनके। जैसे ही उनको मालूम चला कि मुझे फोर्थ स्टेज कैंसर है, ठीक है, फिनिश, भगवान का सिग्नल आ गया है, वाइंड अप। सबने बोला ये ट्रीटमेंट ले लो, वो ट्रीटमेंट ले लो, कोई ट्रीटमेंट नहीं लेना, है ना। और सीधा <clears throat> सितंबर में राधाष्टमी के बाद <clears throat> पहले पूरे शिष्यों से मिले, फिर राधाष्टमी के बाद वृंदावन में आ गए और वृंदावन में पूरा परिक्रमा कर रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं, प्रतीक्षा कर रहे हैं। फिर अंतिम कुछ दिनों में खाना पीना बिल्कुल छोड़ दिया, है ना, कि मैं शरीर छोड़ने वाला हूँ, और पूरे उसी मेडिटेशन में थे। और अपने शरीर छोड़ने से पहले उन्होंने एक अंतिम मैसेज में एक वीडियो के रूप में दिया, जो बोला कि वो वीडियो मुझे बाद में दिखाना मेरे शरीर छोड़ने के बाद। और उस वीडियो में बड़ी कठिनाई से उनसे बोला जा रहा है और क्या संदेश दे रहे हैं कि अगर आप सब भी प्रभुपाद जी की आज्ञा का पालन करेंगे, सोलह माला का जप करेंगे, चार नियमों का पालन करेंगे, तो निश्चित रूप से मैं आपको ऊपर मिलूंगा। <laughs> We are going to have festival there, वहां फेस्टिवल है, मैं फेस्टिवल में जा रहा हूं, तो आप भी मेरे को ज्वाइन कर सकते हैं फेस्टिवल में, है ना, ओपन इन्विटेशन है। और उनका क्या रियलाइजेशन, बोले डेथ क्या है? Death is just a change of service, death change of service है। अभी यहाँ सेवा करूँ, वहां जाके सेवा करूंगा, बस चेंज ऑफ सर्विस है। क्या है, कितनी हिम्मत है बताइए, किसके अंदर ये हिम्मत आ सकती है? मृत्यु को क्या देख रहे हैं, चेंज ऑफ सर्विस। और इतना सुंदर मैसेज देकर गए। और जैसे उन्होंने मैसेज दिया तो भूरिजन प्रभु, जो प्रभुपाद जी के शिष्य वहां पर उनसे मिलने आए, तो बोले महाराज आप बहुत थके हुए लग रहे हैं, you looking completely drained out. बोले हाँ, अभी अभी मैंने एक वीडियो मैसेज दिया है। बोले इस हालत में क्या जरूरत थी आपको वीडियो मैसेज देने की, क्यों दिया आपने? तो महाराज से बोला ही नहीं जा रहा, बड़ी मुश्किल से एक शब्द बोला, डिजायर, है ना, इच्छा थी कि जो कुछ मेरे साथ हो रहा है मैं आने वाली जनरेशन को शेयर करके जाऊं, क्योंकि इस समय में जो मुझे साक्षात्कार होने में शेयर करना चाहता हूँ। ये इच्छा थी शेयर करने की। क्या कंपैशन है, अपनी नहीं परवाह है कि मैं भूखा प्यासा हूँ, कैंसर का अंतिम स्थिति है, कितनी पीड़ा होगी, नहीं, मेरे को ये शेयर करना है। कितना शेयर किया और आने वाली कितनी जनरेशन्स को उनके इस मैसेज से कितना लाभ होगा, कितना हमारे इस प्रोसेस में हमारा विश्वास बढ़ेगा। हम्म, कितनी बड़ी बात करके गए आप, देखिए ऐसे। तो उसके बाद उनके मेमोरियल में उनके ही गुरु परम पूजनीय जयदेव स्वामी महाराज बता रहे थे कि क्या उनका शेड्यूल होता था, कंटिन्यूअस ट्रैवलिंग, और जब अंतिम स्थिति में थे तब भी वो अपनी सोलह माला कम से कम पूरी करते थे। हम्म? कुछ खा नहीं रहे, पी नहीं रहे, इतनी पीड़ा है, लेकिन Hari Naam ले रहे हैं, हाँ? और बड़ी मुश्किल से जप कर रहे हैं। तो उनकी इतनी कठिनाई को देखा तो उन्हीं के गुरु जयदेव स्वामी महाराज ने बोला, महाराज कोई बात नहीं, जितना होता है उतना करिए, डोंट वरी। हाँ? दीक्षा के समय मैंने दीक्षा दी थी तो <laughs> ठीक है, इतना कर सकते। हम हमारे गुरु यहाँ बोल देंगे thank you Guru Maharaj, <laughs> thank you so much, very practical instructions, good, है ना। तो कदम कानन स्वामी महाराज ने क्या बोला, रो कर बोला, please don't give me this order, है ना, मुझे ये ऑर्डर मत, इस समय मत दीजिए। जयदेव महाराज कहते हुए रो पड़े ये बात, please don't give me this order, आप मुझे ये ऑर्डर मत दीजिए कि माला कम कर दो, है ना, माला पूरी करूंगा। तो ये प्रबल इच्छा है, है ना। इच्छा प्रबल रखना जीव की एक ही शक्ति है, इच्छा शक्ति। और वो इच्छा शक्ति अगर हम जितनी प्रबल करेंगे सही दिशा में, संसार की कोई भी परिस्थिति हमारे जीवन में बाधा नहीं डाल सकती, है ना। प्रभुपाद जी से उनके शिष्य ने पूछा, भगवान चाहते हैं हम भगवत धाम आ जाएं, मैं चाहता हूं मैं भगवत धाम चला जाऊं, माया क्यों तंग करती है बीच में? प्रभुपाद ने बोला, because your purpose is not very strong, आपकी इच्छा इतनी प्रबल नहीं है। प्रभुपाद जी लिखते हैं, इस भगवत धाम संसार से निकलना बहुत आसान है, you have to just desire, इच्छा करनी है बस, केवल इच्छा करनी है, हम भगवत धाम जा सकते हैं। नहीं, क्योंकि अभी हमारी इच्छाएं मल्टी ब्रांच्ड हैं, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, यहाँ भी चाहिए। मंदिर में होता है बिल्कुल ठीक बात करें प्रभु, यही इच्छा होनी चाहिए। बाहर निकलते हैं बोलते हैं नहीं यार ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए, प्रैक्टिकल होना चाहिए। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा भक्तों का संग, ज़्यादा से ज़्यादा प्रभुपाद की पुस्तकों को पढ़ें, सुनें, उस पर मनन करें और अपने आध्यात्मिक मनोरथ को प्रबल करें। यही हमें इस संसार के दुखों से भी बचाएगा और यही हमें भगवत धाम लेके जाएगा। ये इच्छा प्रबल नहीं है, इस संसार की छोटी छोटी इच्छाएं रखी हुई हैं, तो वो हमेशा कष्टदायी होंगी, चाहे वो इच्छाएं पूरी हों या ना हो। लेकिन आध्यात्मिक इच्छा अगर पूरी नहीं भी होती है तो भी हमें बचाएगी, क्योंकि जीव तो केवल इच्छा कर सकता है, और पूरी हो गई तो है ही है, फिर तो लाभ है ही है। तो इसीलिए बुद्धिमत्ता है, प्रभुपाद दिखा रहे हैं कि इतनी वृद्धावस्था, इतनी बीमारी में भी बहुत प्रबल इच्छा कि मैंने खूब प्रचार करना है। और हम देखते हैं कि Srila Prabhupada ने केवल इच्छा ही नहीं की, प्रभुपाद ने इतना सुंदर सिस्टम बनाया कि प्रभुपाद के तिरोभाव के बाद भी चैतन्य महाप्रभु की इच्छा पूरी होती रही। प्रभुपाद ने केवल अपनी इच्छा के लिए सोसाइटी का निर्माण नहीं किया। प्रभुपाद की विशेषता क्या थी? उनकी मुख्य व्यक्तिगत विशेषता है, पहला, चैतन्य महाप्रभु और गुरु की आज्ञा में दृढ़ विश्वास कि ये होगा ही होगा, ना। और दूसरा, प्रभुपाद ने इसको कार्यान्वित करने में अपने आप को हमेशा पीछे रखा। इतनी बड़ी सेवा प्रभुपाद कर रहे हैं, अपने आप को हमेशा बैक में रखा। आज देखिए, अब जाके कुछ लोगों को प्रभुपाद का नाम के बारे में मालूम चल रहा है। तो वृंदावन में जाओ तो कौन सा मंदिर है? अंग्रेजों का मंदिर, हरे कृष्णा वाले, कोई नहीं जानते प्रभुपाद जी का है। प्रभुपाद का नाम बहुत कम लोग जानते होंगे। जो उल्टे सीधे गुरु हैं उनके नाम बहुत फेमस हैं, कुख्यात हैं, विख्यात नहीं कहना चाहिए। लेकिन प्रभुपाद जी का नाम इतना विख्यात नहीं है। हरे कृष्णा, ISKCON वाले, ये माना जाएगा, अंग्रेजों का मंदिर, ये सब माना जाएगा। प्रभुपाद ने अपने आप को बिल्कुल बैक पे रखा। ये प्रचार करने की शक्ति है। अगर हम <clears throat> हमारा प्रचार भी तभी सफल होगा जब हम प्रभुपाद को फ्रंट में रखेंगे और खुद को बैक में रखेंगे। जहां अपने आप को फ्रंट में रखने की बात आती है तो माया का सबसे पहले अटैक भी हमारे ऊपर ही होता है कि हम फ्रंट में हैं, माया तो अटैक करेगी करेगी। तो हम भी सुरक्षित रहेंगे, प्रचार भी प्रभावशाली होता है अगर हम प्रभुपाद और अपने आचार्यों को फ्रंट में रखते हैं और खुद बैक में रहते हैं। और दूसरा, प्रभुपाद जी ने बहुत सुंदर व्यवस्था बनाई कि मेरे जाने के बाद भी ये प्रचार चलता रहे आगे, है ना। प्रभुपाद ने बोला कि ये एक सोसाइटी होनी चाहिए, वर्ल्ड वाइड प्रीचिंग कैसे होगी, एक वर्ल्ड वाइड सोसाइटी होनी चाहिए। ये प्रभुपाद जब झांसी में थे तभी से प्रभुपाद जी का ये विजन था। लीलामृत में वर्णन आता है कि प्रभुपाद जब झांसी में थे तो एक दुकानदार था जिसकी स्टील के बर्तन की दुकान थी, उसका नाम था राम मित्रा। वो कभी कभी कविताएं भी लिखते थे। सो प्रभुपाद से थोड़ा उनकी मित्रता हो गई। प्रभुपाद उनके पास जाया करते थे, स्टील की दुकान, बर्तनों की दुकान के बीच में बैठे हैं ऐसे साधारण व्यक्ति की तरह, और बोला करते थे, भारत भूमि ते हईले मनुष्य जन्म जार, जन्म सार्थक करी कर परोपकार। हमको खाली झांसी में नहीं रहना, बहुत प्रचार करना है, ये करना है। तो वो सर हिला के बस सुनते रहते थे और अपनी कविताएं दिखाते थे। प्रभुपाद बोलते हैं, नहीं, मुझे खाली सुनने वाले लोग नहीं चाहिए, मुझे ऐसे लोग चाहिए जो मुझे सहयोग दें। नहीं, कोई भारत में प्रभुपाद को सहयोग नहीं मिला, नहीं, फिर भी प्रभुपाद कभी हताश नहीं हुए। और प्रभुपाद ने झांसी में बैठे बैठे ही लीग ऑफ डिवोटीज बना लिया था। पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कैसे इसका प्रचार होगा, इसमें एक जीबीसी होगी, एक वन मैन शो नहीं होगा, ग्रुप डिसीजन मेकिंग होगी। तभी देखिए ISKCON के ऊपर सबसे बड़ा खतरा कब आया? जब प्रभुपाद जी का ही तिरोभाव हो गया।
उतने बड़े झटके को भी ये पूरी ISKCON संस्था सह सकी। क्यों? प्रभुपाद ने अपने रहते हुए इतना सुंदर सिस्टम बना दिया, है ना। इसलिए प्रभुपाद कहते हैं प्रचार आगे बढ़ेगा, ऑर्गेनाइजेशन एंड इंटेलिजेंस। ऑर्गेनाइजेशन के लिए प्रभुपाद ने पूरा सोसाइटी बनाया, सोसाइटी में पूरा सिस्टम बनाया कि एक व्यक्ति से तो कभी भी कुछ गलती हो सकती है, लेकिन पूरा ग्रुप है उससे हम बहुत सिक्योर्ड हैं। और इंटेलिजेंस कहाँ से आएगी? इंटेलिजेंस के लिए प्रभुपाद जी ने हमें अपनी पुस्तकें दी, है ना। इसलिए प्रभुपाद की पुस्तकें हैं, प्रभुपाद की ये सोसाइटी है, तो ये पूरा आंदोलन निश्चित रूप से आगे दस हजार वर्षों तक चैतन्य महाप्रभु की इच्छा को जरूर पूरा करेगा। इसलिए बढ़ता ही जा रहा है, है ना, ये बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि प्रभुपाद चैतन्य महाप्रभु के एक सेनापति भक्त हैं जिन्होंने केवल अपने काल के लिए नहीं कि ठीक है जी मैं अपनी सेवा करके चला जाऊं, ना, आगे आने वाली जनरेशन्स भी कैसे महाप्रभु के इस आंदोलन को आगे बढ़ा सकती है, हम सबके लिए सब कुछ प्रभुपाद जी छोड़ कर गए। हम्म? तो ये प्रभुपाद की विशेषता है। तो थोड़ा सा एक छोटा चार पांच लाइनें और हैं, इसको कंप्लीट कर लेते हैं, एक सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। Kirtan के बाद दयानंद प्रभुपाद को अपने घर में ले गया जो दो मील दूर था। इसमें एक अलग अगला कमरा, एक छोटा सा रसोई घर तथा एक छोटे से स्नानघर से युक्त पिछला कमरा था। यह घर शोर युक्त था। अनिरुद्ध ने गौर सुंदर तथा उसकी पत्नी गोविंदासी के ठहरने की व्यवस्था अगले कमरे में कर रखी थी, जो प्रभुपाद के सेवक तथा सचिव के रूप में कार्य कर रहे थे। तो कितने ऑस्टियर कंडीशंस में छोटे से घर में सब इकट्ठे रह रहे हैं, कितनी तपस्या कर रहे हैं, और आज देखिए हमारे पास कितनी सुंदर सुंदर सुविधाएं हैं। तो सब कुछ प्रभुपाद जी और उनके शिष्यों की मेहनत है। तो आज हम प्रभुपाद जी का इस बारे में स्मरण कर सकते हैं कि प्रभुपाद ने हमें क्या सुंदर गिफ्ट दिया है, और हम भी प्रभुपाद जी की तरह अपने जीवन को इस ढंग से जिए कि हम अपने जीवन में आध्यात्मिक इच्छाओं को पूरा करें, प्रबल करें। और ये आध्यात्मिक इच्छा प्रबल करना ही ये हमारे जीवन का लक्ष्य है, यही हमारी असली पूंजी है। और केवल इच्छा ही नहीं करनी, केवल सपने ही नहीं देखने, थिंकिंग फीलिंग विलिंग ही नहीं करना, और उस इच्छा को पूरा करने के लिए जितना हम कार्यरत रह सकते हैं उतना प्रयास करें। और इसी प्रकार की प्रबल इच्छा से रखते हुए हम मिशन में भी कुछ सेवा कर पाएंगे, अपना भी उद्धार कर पाएंगे और दूसरों के जीवन में भी कृष्णा कॉन्शियस ला पाएंगे। हरे कृष्णा। Srila Prabhupada की जय। किसी का कोई एनी कमेंट्स और क्वेश्चंस और corrections?
Hare Krishna Prabhu ji, thank you very much for wonderful class. Prabhu ji मेरे दो प्रश्न हैं। पहला था कि आपने बताया कि इस बुक में लिखा हुआ था कि न्यूयॉर्क और, अ, सैन फ्रांसिस्को में प्रीचिंग करना आसान था क्योंकि वहाँ हिप्पीज थे जो तमोगुणी थे, और, अ, लॉस एंजलिस में बताया जा रहा है कि वहाँ पे रजोगुण ज़्यादा है, तो शांत है।
शांत शांत वातावरण था।
रजोगुण तो पूरे अमेरिका में ही था, तो वहाँ पे तमोगुण ज़्यादा प्रीडोमिनेंट था। तो मतलब तमोगुणी लोगों को प्रचार करना आसान था और यहाँ पे कोई सुनने वाला नहीं था, तो कैसे इसे समझा जाए? या ये है कि चैतन्य महाप्रभु पतित पावन है, तो जहाँ पतित होंगे वहीं पे ये कृपा होगी।
हाँ, यही बात है। चैतन्य महाप्रभु पतित पावन है। जो सैन फ्रांसिस्को और न्यूयॉर्क में हिप्पीज थे और बिल्कुल तैयार थे रिसीव करने के लिए। भौतिक जगत का पूरा पीक देखा था उन्होंने, उसको छोड़कर फ्रस्ट्रेट होकर सड़क पे आ गए थे। जो मन चाहा कार्य वो भी कर रहे थे, तब भी फ्रस्ट्रेट ही थे। So they were really looking for something. तो तभी वहाँ प्रभुपाद पहुंचे, तुरंत उन्होंने उसको ग्रैब कर लिया। तो लॉस एंजलिस में अभी दिखने में ऐसा नहीं लग रहा था कि लोग बिल्कुल तैयार हैं, तो ये डिफरेंस था।
और दूसरा ये प्रभु जी कि आप जो बता रहे थे कि आ, हमें जीवन को इस तरह ढालने की हमारी जो आध्यात्मिक इच्छाएं हैं वो प्रबल हों, हमारा मनोरथ जो है वो आध्यात्मिक हो, स्पिरिचुअल हो, लेकिन साथ ही साथ जो पुराने संस्कार के कारण एक नॉट है हृदय में, भौतिक इच्छाएं भी साथ लेके, तो उनसे कैसे कितनी जल्दी हम उससे पीछा छुड़ाएं, इसके लिए हमें क्या अपने उसमें एफर्ट्स में इंडिविजुअल हमारे पार्ट पे क्या होना चाहिए?
यही होना चाहिए प्रभु कि ज़्यादा से ज़्यादा श्रवण, अच्छे ढंग से भक्तों का संग, जो हम पढ़ते हैं सुनते हैं उस पर मनन करें, उस पर एक्शन लेने का प्रयास करें, है ना। संग से ही बदलेगा, संगात संजायते कामा। तो कैसे संग को और इफेक्टिव कर सकते हैं हम भक्तों के संग में, वो करें, है ना। और अपने भौतिक उसके लिए ज़्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए। डर यही रहता है विशेषकर गृहस्थ आश्रम में कि बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक उसमें चला गया तो भौतिक में पीछे रह जाऊंगा, है ना, वो हो जाएगा। तो जो रोल प्ले करना है भौतिक जीवन वो करते रहें जितना हमें एक्सपेक्टेड है। प्रभुपाद का एक बहुत सुंदर लाइन है पहले स्कंद में, spiritual wellbeing is followed by material wellbeing. अगर स्पिरिचुअली हम हेल्दी हैं तो मटेरियल वेलबींग अपने आप ऑटोमेटिकली होगा। इसका ये नहीं है कि कुछ करें ना, जो हमारा काम धंधा है सेवा है उसको करें, लेकिन मुख्य मनोरथ मुख्य उद्देश्य आध्यात्मिक प्रगति ही रखें।
Thank you Prabhu ji.
Hare Krishna. प्रभु जी, बहुत अच्छा बताया आपने कि हमारे को जो आध्यात्मिक इच्छा है ना स्ट्रोंग बनाना है इसको ना, और बहुत ही सुंदर आज का जो लेक्चर है। तो इसमें प्रभु जी एक थोड़ा सा प्रॉब्लम ये आती है कि जैसे हम जो गृहस्थ में होते हैं ना, तो आहार निद्रा भय में ही लगे रहते हैं, इन्हीं की चीज़ों में लगे रहते हैं ना। गृहस्थ होता है उसमें खर्चे बढ़ते जा रहे हैं ना, और नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, तो उसको अपडेट रखना पड़ता है अपने आप को, नहीं तो फिर उसमें ना पीछे हो जाता है और आदमी डाउन हो जाता है। एक तो फिर हम उस चीज़ों में ही लगे रहते हैं। फिर हमने जो मंदिर में आते हैं तो हमारे को ये आध्यात्मिक जो अभिलाषा एक ऊपर ले जाती है, फिर वहाँ जाते हैं तो वो वो फिर है ना जो ऊपर ले जाती है हमारे को। ये दोनों में ना मतलब कंपटीशन बना रहता है जनरली, है ना। तो इसको समझ पाना बहुत मुश्किल है प्रभु जी, जैसे आप थोड़ा सा बताएं इसमें जो कैसे इसको करें।
तो प्रभु ऐसा नहीं है कि खाली गृहस्थ आश्रम में ही आहार निद्रा,
लेकिन इसके साथ एक और था, जैसे जो ब्रह्मचारी जो आश्रम में जो भक्त रह, रहते हैं उनका मतलब मोटिव एक ही है, मतलब फोकस एक ही रहता है, जो मैं सोच रहा था <laughs> वो प्लस पॉइंट है, वो हमारे को नहीं मिला, खैर मेरे को नहीं मिला।
ठीक बात है। सो, दूसरी तरफ की घास हमेशा हरी लगती है। <laughs> जो ब्रह्मचारी आश्रम है वो सोचता है देखो गृहस्थ आश्रम में कितना संतुलित जीवन जी रहा है वो, है ना, परिवार की भी देखभाल कर रहा है, भक्ति भी कर रहा है, डोनेशन भी दे रहा है, गौरिताई भी है घर में, प्रचार भी कर रहा है, फैक्ट्री भी चला रहा है, वाह क्या बात है। और जो गृहस्थ आश्रम को सोचा देखो ब्रह्मचारी पूरा फुल टाइम चौबीस घंटे कृष्णा कॉन्शियस, वाह क्या बात है। तो प्रशंसा होनी चाहिए एक दूसरे के लिए, लेकिन दोनों में ही संघर्ष है ना। कलयुग में कोई भी आश्रम मतलब संघर्ष है ना। ब्रह्मचारी आश्रम में भी आहार निद्रा भय बना रहता है, भय रहता ही है, उनकी अपनी चिंताएं हैं, अपनी समस्याएं हैं। तो ये तो भौतिक जगत है, ऐसा ही रहेगा चाहे हम किसी भी आश्रम में रहें, बट आश्रम में रहने का प्रयास करना है। और रक्षस्यति विश्वास हो, कृष्ण मेरी रक्षा जरूर करेंगे, ये विश्वास होना चाहिए। और ये विश्वास तब आएगा, पहले हम पहले दो स्टेप करें, अनुकूलस्य संकल्प प्रतिकूलस्य वर्जन। ये जो है मन का सरेंडर है। मन हमें उल्टे सीधे विकल्प देता है, उल्टे सीधे हर विकल्प को टेस्ट करना है तो ये देख लें क्या ये भक्ति के अनुकूल है तो करेंगे, भक्ति के प्रतिकूल है तो नहीं करेंगे। इस ढंग से हमने करना शुरू कर दिया तो मन की शरणागति हमने शुरू कर दी धीरे धीरे। फिर ये विश्वास भी आ जाएगा कि कृष्ण मेरी रक्षा जरूर करेंगे। जब तक ये विश्वास ही नहीं होगा तो कृष्ण रक्षा भी नहीं करेंगे। पूरा विश्वास होना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे कि आप टेक्निकली अपने आप को अपडेट मत कीजिए, बिजनेस मत कीजिए, पैसा मत कमाइए, हम यह नहीं कह रहे, लेकिन इसके लिए बहुत ज़्यादा चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। अपने आप को टेक्निकली अपडेट करने के चक्कर में आप भक्तों का संग छोड़ रहे हैं, माला की क्वालिटी खराब कर रहे हैं, तो उसका लाभ नहीं है। जितना आप कर सकते हैं उतना कीजिए, लेकिन अपने जीवन में प्राथमिकता, प्रायोरिटी जाननी चाहिए कि प्राइमरी चीज़ क्या है। अभी शरीर छूट गया, क्या जाएगा साथ? कुछ नहीं।
सारा बिल्कुल हम अपडेट क्या फॉर्मेट हो जाएंगे, <laughs> सब कुछ फॉर्मेट हो जाएगा। <laughs> तो क्या अपडेशन चलेगा, है ना। ठीक है, जो अब संसार में रहना है, कुछ कमाना है, थोड़ा बहुत अपडेट करते रहें, नहीं, उसके लिए पागल नहीं होना। तो ये तो इसीलिए संग में आना जरूरी है, इसीलिए श्रवण नियमित रूप से बहुत जरूरी है, क्योंकि बार बार हम जीवन का लक्ष्य भूल जाते हैं, इसलिए बार बार इसको याद
हरे कृष्णा। प्रभु जी, जो लोग गृहस्थ में रहते हैं उसके और जो ब्रह्मचारी, दोनों का लक्ष्य एक ही है, बहुत बहुत हर सेम एक ही कैटेगरी है, मतलब सेम लेवल पे है। जो गृहस्थ हैं उसको जो अंतिम में जो सांस लेता है वो उसको धन का स्मरण होता है, ठीक है। और जो ब्रह्मचारी है उसको मंदिर का स्मरण होता है, ईट मसाला सब ये याद आ रहा है, मान लीजिए सपोज सपोज करते हैं हम, तो क्या दोनों की अंतिम गति एक ही होगी या अलग अलग होगी?
डिपेंड करते हैं प्रभु जी। अगर गृहस्थ भी जो है वो धन का स्मरण कर रहा है, ये सोचना कि इस धन को मैंने प्रोजेक्ट में लगाना था, यहाँ देना था, उसका सही होगा, है ना। एक थे, आ, नाम क्या था उनका, राम कृपा या राम, ऐसे सुन-, बहुत सुंदर नाम था। हमारे वंशी बिहारी प्रभु के जो चौपाटी में ब्रह्मचारी थे, उनके पिताजी थे, यहाँ पश्चिम विहार रहते थे। तो जब वो शरीर छोड़ने लगे थे तो उनसे बोला नहीं जा रहा था, तो मंगवाया था उन्होंने पूरा, और उन्होंने अपनी इच्छाएं लिखी थी। तो पहली इच्छा ये लिखी थी कि <clears throat> मेरे जाने के बाद बहुत बढ़िया एक सब भक्तों को बुला के फीस खिलाना। दूसरा उन्होंने बोला कि मैंने rukminikrishna प्रभु को लाइफ मेंबर बनने के लिए एक इंस्टॉलमेंट दी थी, बाकी इंस्टॉलमेंट पूरी कर देना। पूरा पूरा लिख के गए थे। और फिर बोला था बाकी जो धन बचा वो आपस में ऐसे ऐसे बांट लेना। तो बोलो धन के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन सोच रहे हैं यार लाइफ मेंबरशिप पूरा नहीं कर पाया था मैं, उसको पूरी करनी है किश्त, पूरा लिख के गए थे ऐसे। तो कहाँ गए जाएंगे, निश्चित रूप से भगवान हम गए होंगे। और जाते जाते उनको गौर निताई के दर्शन हुए थे अपने उनके, उनके बेटे ने। तो ये मतलब नहीं है, आश्रम इमेटीरियल है, है ना। आश्रम के आश्रम कई बार एक बुरा मत माने, गृहस्थ आश्रम में रहते हुए हम जबरदस्ती ये मानते हैं हम गृहस्थ आश्रम में कर ही नहीं सकते, ये गलत वो है, ये गलत सोच है। चाहे आश्रम कोई भी हो, भक्ति की सुविधा सबके लिए है और भक्ति का प्रोसेस सबके लिए अच्छा है। तो कोई बहाना नहीं चलेगा मैं गृहस्थ में उसलिए थोड़ा कंसेशन मिल जाए, कोई कंसेशन नहीं है। कोई सबसे बड़ी छूट मिल चुकी है ऑलरेडी, उसी को पूरा करना है। ठीक है, यस, यहाँ
हरे कृष्ण।
प्रभु जी
माइक इनके पास, अभी इनके माइक
हरे कृष्णा प्रभु।
बोलिए बोलिए।
प्रभु जी एक एकादशी रखने का कितना महत्व है? क्या सभी एकादशियां रखने का अलग अलग महत्व है या समान है?
माधव तिथि भक्ति जननी यतने पालन करे। ये भगवान की तिथि है, भक्ति की जननी, भक्ति की मां कौन है? एकादशी। तो जितना अच्छे ढंग यतने पालन करी, जितना अच्छे ढंग से पालन करेंगे उतना भक्ति में आगे बढ़ेंगे। हर एकादशी का यही मुख्य हमारे लिए है, ठीक है।
अ, मेरा प्रश्न है प्रभु जी, भौतिक इच्छाएं और भौतिक कर्तव्य, इनमें कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं। हरे कृष्णा। भौतिक इच्छाएं हमारी कुछ रहती हैं, मेरे अंदर तो रहती हैं, बाकी को नहीं पता। और जो कुछ हमारे होते हैं भौतिक कर्तव्य, हम उनके नाम पर उनको बढ़ाते रहते हैं, मिक्स करते रहते हैं। हाँ ये तो हमारा कर्तव्य है, ये तो मुझे करना ही पड़ेगा। इसमें हमारी भौतिक इच्छाएं भी कुछ बढ़ जाती हैं उसके कारण ना। तो इनको कैसे समझें, कैसे करना चाहिए इनके बारे में?
एक तरफ होना चाहिए अटैचमेंट, एक तरफ है ड्यूटी। अगर ऑफिस में हम जाते हैं, कोई व्यक्ति ऑफिस में काम करता है, सरकारी नौकरी कर रहा है, वो ड्यूटी करके आ जाता है। अटैचमेंट कहाँ है? घर से है, है ना। और ऑफिस में भी किस लिए जा रहा है? घर वालों के लिए जा रहा है, ठीक है ना। बाय चांस ऐसा हो जाए कि घर में सब कुछ प्राप्त हो जाए, और हाँ क्यों जाऊँ ऑफिस, छोड़ो यार, रिटायरमेंट लेता हूँ, आराम से सब कुछ है तो सही। तो व्यक्ति काम भी किस लिए कर रहा है? अपने घर वालों को प्रसन्न करने के लिए। तो काम क्या हो गया? ड्यूटी। अटैचमेंट क्या हो गया? परिवार वाले। बस उसी ढंग से लीजिए, हमारा असली घर है भगवान का धाम, वहाँ अटैचमेंट है, और पूरे संसार में जितने कर्तव्य हैं केवल ड्यूटी है। तो अटैचमेंट वहाँ रखें, ड्यूटी यहाँ रखें। हम उल्टा कर देते हैं, भक्ति ड्यूटी पूर्वक सोलह माला निपटा देंगे, चलो ड्यूटी पूरी कर दी, और अटैचमेंट यहाँ रखेंगे तो गड़बड़ है, है ना। ये चेंज करना है।
हैं, उनके लिए कई बार होता है कि इच्छाएं अपनी इधर से आ जाए, कहीं ना कहीं से बढ़ जाती हैं उनके पूरा करने के चक्कर में या कुछ करने के चक्कर में हम अपनी भी इच्छाएं उसमें डाल देते हैं कुछ ना कुछ।
हाँ, तो उसका मुख्य वही है कि कैसे बैलेंस रखें, भक्तों के संग में रहें। भक्तों के संग में रहते हैं, शास्त्रों को पढ़ते सुनते हैं, तो हमें मालूम चलता रहता है कि हम किस दिशा में जा रहे हैं, अपने आप को ठीक कर सकते हैं। स्टीयरिंग है ना, तो वापस उसको ट्रैक पे ला सकते हैं।
Hare Krishna Prabhu ji, thank you for the lecture. Prabhu ji, मेरा एक क्वेश्चन था। हेलो, मेरा एक क्वेश्चन था कि आपने जैसे बताया था प्रभुपाद जी ने दो चीज़ें दी हैं, एक तो आपने बताया था एक ऑर्गेनाइजेशन का और दूसरा आपने वर्ड यूज़ किया था इंटेलिजेंस का। तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए तो जैसे आपने बताया था, तो थोड़ा इंटेलिजेंस के बारे में आप थोड़ा कुछ शेयर।
इंटेलिजेंस की प्रभुपाद ने अपनी बुक्स दी हैं।
अच्छा, ओके,
हम, हमारी बुद्धि कभी भ्रमित ना हो, प्रभुपाद की आज्ञा से हम भ्रमित ना हो, तो बुक्स हैं, उन बुक्स को अच्छे ढंग से पढ़ें, वो बुद्धि प्राप्त करें, कैसे प्रचार को बढ़ाना है प्रभुपाद ने सब हमें समझाया, उस ढंग से पढ़ाएं।
Thank you.
करना Prabhu.
<clears throat> Thank you Prabhu ji, thank you for a wonderful class. मेरा क्वेश्चन था प्रभु जी कि जैसे आप बता रहे थे कि स्ट्रॉन्ग डिज़ायर का होना कितना इंपॉर्टेंस है स्पिरिचुअल लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, और जितने भी स्पिरिचुअली स्ट्रॉन्ग डिवोटीज़ हैं, चाहे स्क्रिप्चर में चाहे रियल लाइफ में, हम देखते हैं कि उनका uh, किस तरीके से uh, वो उस स्ट्रॉन्ग डिज़ायर को मेंटेन करते हैं। तो मेरा क्वेश्चन ये था कि कभी-कभी हम देखते हैं कि जब स्ट्रॉन्ग डिज़ायर भक्त लोग रखते हैं, शुरू में इंस्पायर भी होते हैं, रखते भी हैं, लेकिन जब लेटेस्ट से बहुत विफलता मिल रही है किसी एक चीज़ में, और तो उनको डिज़ायर मेंटेन करना मुश्किल हो जाता है। कभी-कभी उनके मन डाउट में आता है कि ये फैनेटिज्म तो नहीं है, और उसमें जारी रखना उसको मुश्किल हो जाता है। और या फिर कोई विपता आ जाए, कोई डेंजर आ जाए, फिर भी उसको बनाए रखना, उससे घबराना नहीं, तो वो एक भक्त कैसे करता है? जैसे आपने प्रभुपाद का एग्जाम्पल लिया था कि प्रभुपाद ने नाइनटीन फिफ्टी एट में बीटीजी का बता रहे थे, उन्होंने इतना बड़ा स्टैटिस्टिक्स बनाया, लेकिन वर्चुअली कुछ भी नहीं हुआ। It it nothing happened virtually. ऐसे प्रभुपाद ने बहुत लीग ऑफ डिवोटीज इतने चाह से बनाया, लेकिन वो भी क्रैश कर गया। वर्चुअली कहीं तरीके से उनको कोई मदद नहीं मिली, आप बता भी रहे थे। लेकिन प्रभुपाद का फिर भी स्ट्रॉन्ग डिज़ायर बढ़ता गया, कम भी नहीं हुआ, बढ़ता गया। <laughs> ये बड़ी अमेजिंग सी बात है। मैं दे, मैं देखता हूँ जैसे कोई भक्त कोई चीज़ डिज़ायर करते हैं स्पिरिचुअल लाइफ में पाने के लिए, बहुत करने के बाद भी प्रयास नहीं करते तो वो हौसला खो देते हैं, नहीं कर पाते। जैसे परीक्षित महाराज का आपने उदाहरण दिया कि परीक्षित महाराज जो हैं वो इतनी बड़ी खबर आ गई, मैं देख रहा था कि छोटी सी भी संकट आती है तो भक्त बहुत डर जाते हैं, बहुत मतलब मुश्किल में आ जाते हैं, तो उनको ये सब करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन परीक्षित महाराज की इच्छा और बढ़ गई और उन्होंने तो सात दिन सब कुछ छोड़ के किया। तो ऑफकोर्स वो सिद्ध हैं, दोनों ही सिद्ध भक्त हैं, हम साधक के सर पे हैं, लेकिन हम साधक से स्थित पे तो जाना है। तो कैसे हम अपनी जो इच्छा है, आध्यात्मिक इच्छा जैसे आप बता रहे हैं, उसको हम मजबूत बनाए रखें, इन सब चैलेंजेस के बीच में भी बढ़ाते रहें और हौसला नहीं खोए या फिर डरे ना या फिर उसको कम ना होने दें, इसके बारे में कुछ आप शेयर करें।
Thank you Prabhu, very nice question. तो प्रभु जी का प्रश्न आप सब समझ गए होंगे कि प्रभुपाद को इतनी विफलताएं भी मिलती रही, फिर भी उनकी इच्छा और स्ट्रांग होती रही। हमारे जीवन में कुछ विफलताएं मिल जाए तो हमारी आध्यात्मिक इच्छा कमजोर हो जाती है, लगता है प्रैक्टिकल नहीं है, दूसरे बोले फैनेटिक हो रहा है यार, कुछ और कर लो। तो लेकिन प्रभुपाद की स्ट्रांग होते रहे। सो प्रभुपाद का जो मुख्य जो स्ट्रांग पॉइंट था, चैतन्य महाप्रभु और गुरु, उनके गुरु के वचनों में पूरी श्रद्धा, अटूट श्रद्धा थी कि पूरी पृथ्वी में प्रचार होना है तो होना है। गुरु महाराज ने बोला है अंग्रेजी भाषा में भारत के प्रचार करना है तो करना है। तो ये श्रद्धा अटूट रखना, और प्रभुपाद तो कई लोगों ने मना भी किया, नहीं हो पाएगा, छोड़ दो, भारत मतलब ये है वो है, नहीं प्रभुपाद ने बोला नहीं होगा। तो ये टेस्टिंग पॉइंट्स होते हैं हमारी फेथ के, हमारी श्रद्धा के। तो उस टेस्टिंग पॉइंट को हम पास कर जाएंगे तो हम नेक्स्ट लेवल हमारा एलिवेट होता है। और यही रियल एंथुजियाज्म है। एक्चुअली हम सक्सेस को बाहरी पैरामीटर से जज करते हैं, रिजल्ट्स आ गए तो सक्सेस है, निश्चित रूप से फलम परिचयत वो भी एक पैरामीटर है, लेकिन मुख्यतः जो सक्सेस वो है हम सब साधकों के लिए कि हम कितना गुरु और कृष्ण पर निर्भरता बढ़ा रहे हैं, कितना अपने आप को गुरु और कृष्ण के निकट पाते हैं। चाहे बाहर से हो रहा है मैं विफल हूँ, नहीं, मेरा कितना उनका स्मरण बढ़ रहा है, वो असली सक्सेस है। मुझे बाहर से सक्सेस मिलती जा रही है, लेकिन अंदर से मैं सोच रहा हूँ ये सब मेरे स्किल से हो रहा है, मैं गुरु और कृष्ण से दूर होता जा रहा हूँ। तो वास्तव में बाहर से सफलता है, आप बड़े सफल दिख रहे हैं, लेकिन अंदर से मैं क्या हो रहा हूँ, फेल हो रहा हूँ। तो प्रभुपाद की डिपेंडेंस अपने गुरु पे की कृपा पे बढ़ती गई, जितना विफल होते गए प्रभुपाद और उन पे डिपेंडेंट होते गए। तो यही हमने सीखना है। हम किसी प्रयास में फैनेटिक हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, ये फिर हम वरिष्ठ मार्गदर्शन के उसमें देख सकते हैं कि हमें क्या चेंज करना है। लेकिन प्रिंसिपल यही रखना है कि जो प्रभुपाद के आदेश हैं उसमें अटूट विश्वास और सही साधु संग रखेंगे तो हमारी फायर बनी रहेगी। Keep the fire on. इस मटेरियल वर्ल्ड में टेस्ट तो आएंगे ही आएंगे, है ना। सो यही प्रार्थना करनी है कि हमारी इच्छा बनी रहे, भक्तों के संग में सही श्रवण कीर्तन चलता रहे, रेगुलरली हम प्रभुपाद के पुस्तकों के संपर्क में रहें और मैं उनकी शरणा शरणागति लें तो हो सकता है, है ना। ठीक है, तो आप सब भक्तों का बहुत बहुत।
प्रभु जी, जैसे आपने लेक्चर में दो चीज़ें बताई थी कि प्रभुपाद जी कभी हतोत्साहित नहीं हुए और उन्होंने पहले से ब्लूप्रिंट तैयार था, तो मुझे अपनी अंडरस्टैंडिंग चेक करनी थी इस पर, क्योंकि जो मैं पढ़ता हूँ मुझे लगता था कि प्रभुपाद बहुत बार हतोत्साहित हुए हैं, बहुत बार निराश हुए हैं, बट उसकी वजह से उन्होंने कभी सेवा नहीं रोकी। तो मुझे ऐसा लगता है बहुत बार हतोत्साहित हुए थे और जो ब्लूप्रिंट भी उन्होंने रेडी था। दूसरी तरफ हम ये भी पढ़ते हैं कि जब वो उतरे ये नहीं पता था लेफ्ट जाना है राइट जाना है या कैसे लोग रिसीव करेंगे उनको मूवमेंट को। तो I think वो बहुत डायनेमिक भी थे और सिचुएशंस के साथ बहुत सारी एडजस्टमेंट भी करते थे, अपने स्टैंड्स को भी चेंज करते थे, अपनी ओपिनियंस को भी चेंज करते थे।
So, शायद ब्लूप्रिंट का मतलब है एक विजन था, एक डिजायर थी, but how it will unmanifest itself perhaps that was very.
Yeah, the first part की प्रभुपाद हतोत्साहित होते थे। सो प्रभुपाद इस मटेरियल वर्ल्ड में आए हैं, एक नर लीला कर रहे हैं, नर लीला कर रहे हैं, तो दिखा रहे हैं <clears throat> इतनी विफलताएं मिल रही हैं तो उनका उत्साह कम हो रहा है। बार बार जा रहे हैं कि भारत के लिए शिप वापस कब जा रही है, लेकिन दोबारा से अपने आप को कैसे करते हैं, नहीं मेरे गुरु महाराज ने क्या कहा था, again he used to you know enthuse himself. और वहाँ एक क्लर्क भी बोलते थे, स्वामी जी आप आते तो हो, जाते तो हो, जाएंगे तो है नहीं, आप पूछ लेते हो खाली। तो प्रभुपाद हतोत्साहित होते थे, लेकिन तुरंत अपने आप को पिकअप कर लेते थे गुरु महाराज के इंस्ट्रक्शन थे। तो हमें दिखा रहे हैं हम भी हतोत्साहित होंगे, लेकिन तुरंत हम क्या कर सकते हैं, इंस्ट्रक्शंस को याद करके अपने आप को एंथ्यूज कर सकते हैं। और जो ब्लूप्रिंट का मतलब था, ब्लूप्रिंट मतलब एक ब्रॉड विजन था, प्रभुपाद उसको लेकर अटैच नहीं थे। वहाँ गए प्रभुपाद, विदेश में गए, वहाँ की परिस्थितियाँ देखी, प्रभुपाद ने एडजस्ट किया उसको, डिटेल्स को एडजस्ट किया, प्रिंसिपल्स को इंटैक्ट रखते हुए, है ना। But his vision was very clear.
वो नरलीला का मतलब इस तरह वो, वो इस भावना से तो नहीं सोचते होगे कि मेरे को जन सामान्य को दिखाना है, कैसे उत्साहित करना है। I mean he was very, I mean इस भावना से तो वो अपने आप को नहीं उठाते होंगे।
Actually भक्तों के लीलाओं को समझना इतना आसान नहीं है, लेकिन दिखाया बीच में हतोत्साहित हुए, लेकिन एंड रिजल्ट क्या, फिर से अपने को एंथ्यूज किया और आगे बढ़े। सेवा कभी नहीं छोड़ी उन्होंने, सेवा करने के लिए दोबारा से अपने आप को उत्साहित किया। कंटिन्यूसली 43 इयर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, कंटिन्यूस फेलियर्स हैं, तो बीच बीच में हतोत्साहित भी हुए, लेकिन ऐसा नहीं कि हतोत्साहित होके सेवा बिल्कुल बंद ही कर दी, पीछे हो गए। नो, तुरंत, he didn't waste any time.
Yeah.
तो आप सब भक्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। एकादशी महोत्सव की, जगत गुरु Srila Prabhupada की, निताई गौर प्रेमानंदे।